अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है, हड्डियों और जोड़ों में दर्द रहता है, नींद न आने की समस्या है, तो इन सभी प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए मैं आपके साथ एक बहुत ही खास रेमेडी शेयर कर रही हूँ। इस रेमेडी को आप सिर्फ सात दिनों तक सेवन कर लीजिए, फिर देखिए आपकी ये समस्याएं बहुत ही आसानी से खत्म हो जाएंगी। सबसे पहले मैंने यहाँ पर makhana लिया है। ये मैंने आधा कप makhana लिया है। मखाने खाने से हड्डियों और जोड़ों में जो दर्द रहता है उसकी समस्या दूर हो जाती है। मखाने हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है। इसका सेवन बच्चे और बड़े सभी को करना चाहिए। मखाने का सेवन किडनी और दिल की सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इससे शरीर में kamjori दूर होती है और इससे शरीर में तुरंत ही एनर्जी मिलती है। साथ ही हम दूसरी चीज़ जो ले रहे हैं वो है बादाम। बादाम हमारे दिल, दिमाग और आंखों के लिए बहुत फायदेमंद है। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम, फाइबर और विटामिन होता है। इसमें विटामिन डी की भरपूर मात्रा होती है और साथ ही बादाम हमारी याददाश्त को तरोताज़ा बनाए रखने के लिए काफ़ी लाभकारी होता है। अगर आप डेली चार से पाँच बादाम का सेवन करते हैं तो ये आपके दिल, दिमाग और आंखों को मजबूत बनाती है। अगर हम डेली बादाम खाते हैं इससे हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है। इसी के साथ ही हम जो तीसरी चीज़ ले रहे हैं वो है खसखस। फ्रेंड्स, खसखस में भरपूर मात्रा में omega three fatty acid, omega six fatty acid होते हैं। साथ ही इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन और ढेर सारा फाइबर भी होता है। खसखस का सेवन करने से हमारा डाइजेशन भी इम्प्रूव होता है। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम, मैग्नीज होता है और ये अनिद्रा की बीमारी को भी दूर करता है। ये हमारी हड्डियों, त्वचा और दिमाग के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। छोटे छोटे दानों वाली ये खसखस गुणों का भंडार है और खसखस का सेवन करने से सिरदर्द में भी काफ़ी लाभ मिलता है। यहाँ पर हमें दो चम्मच खसखस लेनी है और ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। ये मैंने मिश्री ली है, ये मैंने धागे वाली मिश्री ली है, आपको भी इसी को लेना है। जो छोटे दाने वाली मिश्री आती है उसको आपको नहीं लेना है, ये सेहत के लिए ज़्यादा अच्छी है। अगर आप मिश्री नहीं लेना चाहते तो आप इसकी जगह गुड़ भी ले सकते हैं। आपको मिश्री या गुड़ में से जो पसंद हो उसे आप ले लें। इस पूरी मिश्री का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, जितनी हमें ज़रूरत होगी उसको हम ग्राइंड करके अच्छे से पाउडर बना लेंगे। पहले गैस पर एक पैन रखेंगे, इसमें हम मखानों को ड्राई रोस्ट करेंगे। इन्हें हम घी में रोस्ट नहीं करेंगे, इन्हें हमें ड्राई रोस्ट ही करना है। गैस का फ्लेम लो पर रखेंगे और इन्हें कंटिन्यूस चलाते हुए क्रिस्पी होने तक रोस्ट करेंगे। हमें सर्दी हो या गर्मी, हर सीजन में मखाने का सेवन करना चाहिए। इसके लिए आप मखानों को इस तरह ड्राई रोस्ट करके एक एयर टाइट कंटेनर में रखकर आप इन्हें कभी भी खा सकते हैं। मखाने सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। देखिए अब ये मखाने अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। इन्हें जब हम तोड़ रहे हैं तो ये आसानी से टूट रहे हैं। अब गैस का फ्लेम बंद करके इन्हें एक बर्तन में निकाल लेंगे और इन्हें ठंडा होने देंगे। अब एक मिक्सी जार लेंगे।
इसमें ड्राई रोस्ट किए हुए मखाने डालेंगे। इसमें से आधे मखाने जार में डालेंगे और आधे मखाने हम बचा लेंगे, इन्हें हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। और साथ में हमने जो बादाम और खसखस रखी है उसे भी डालेंगे और इसका एकदम बारीक पाउडर बना लेंगे। देखिए, इसका बारीक पाउडर बनकर तैयार है। अब इसे एक एयर टाइट कंटेनर में भरकर रखेंगे। सात से आठ दिन के लिए ये पाउडर बनकर तैयार हो गया है।
अब हम आपको बताते हैं कि इसको तैयार कैसे करना है। इसके लिए गैस पर एक पैन को रखेंगे। इसमें एक ग्लास दूध को डालेंगे। हम इसमें बिल्कुल लो फैट वाला दूध इस्तेमाल करेंगे और अगर आपको गाय का दूध मिल जाए तो और भी अच्छा है। दूध में उबाल आने देंगे। अब इसमें जो हमने मखाने, बादाम और खसखस का पाउडर बनाया था उसे दो चम्मच डालेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम पर रखेंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर मखाने, बादाम और खसखस का पाउडर बनाया है। आप इसकी जगह इसको ददरा भी रख सकते हैं। एक चम्मच मिश्री का पाउडर डालेंगे। मीठा आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जिन लोगों को रात में सही से नींद नहीं आती, बेचैनी रहती है, उन्हें खसखस का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। इससे बहुत ही अच्छी नींद आती है और दिन में थकान बिल्कुल महसूस नहीं होती। जैसे ही सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं तो कुछ लोगों को शरीर में, जोड़ों में, हड्डियों में दर्द की समस्या शुरू हो जाती है और शरीर में बहुत थकान रहती है। तो आपको डेली इस दूध का सेवन करना चाहिए। और जो हमने साबुत मखाने बचाए थे ना, उन्हें भी डाल देंगे। अब दूध में एक बड़ा उबाल आने देंगे। देखिए, दूध में बड़ा उबाल आ गया है। अब गैस का फ्लेम हम लो पर कर देंगे और दो मिनट तक इसे और पकाएँगे। दूध को हमें बहुत देर तक नहीं पकाना है। दो मिनट के बाद गैस का फ्लेम बंद करेंगे। अब इसे हम सर्व करेंगे। इस दूध का सेवन आपको थोड़ा गर्म ही करना है, इससे शरीर में आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा। इसका सेवन आपको पूरा ठंडा करके नहीं करना है। इसका सेवन आपको सात से आठ दिन तक करना है। रात में इसका सेवन करना है, इससे आपको बहुत ही अच्छी नींद आएगी। इस दूध के सेवन से आपको हड्डी और जोड़ों के दर्द से बहुत ही आसानी से छुटकारा मिल जाएगा, कैल्शियम की कमी को दूर करेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये खास रेमेडी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.